सज चुका है मंच और बज गया है टाटा आईपीएल फाइनल का बिगुल। दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में कुछ ही घंटों में शुरू हो जाएगी खिताब हासिल करने की जद्दोजहद। क्या अपने होम ग्राउंड पर गुजरात मचाएगी गदर या राजस्थान के रजवाड़े बोलेंगे हल्ला? और 14 साल बाद आईपीएल ट्रॉफी अपने नाम करने में होंगे कामयाब। क्या रह सकता है हार्दिक पांड्या की टीम का गेम प्लान? वहीं किस कॉम्बिनेशन के साथ उतर सकती है संजू की टीम? ये सब जानने के लिए देखिए हमारा ये रिपोर्ट। आज रात अहमदाबाद के ऐतिहासिक नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम में दो युवा कप्तान अपनी अपनी टीमों को खिताब दिलाने और मैदान मारने का इरादा लेकर उतरेंगे। एक तरफ हार्दिक पांड्या की गुजरात टाइटंस होगी, जिन्हें इस सीजन रोक पाना किसी भी टीम के लिए आसान नहीं रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ राजस्थान रॉयल्स है, जिसके युवा कप्तान संजू सैमसन ने एक बेहतरीन यूनिट के साथ 14 साल बाद रॉयल्स को फाइनल में पहुंचाने में कामयाबी हासिल की है। अगर गुजरात की टीम की बात करें तो अब तक उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया है। हार्दिक की अगुवाई में टीम ने लीग राउंड में 14 में से 10 मैचेस जीते हैं और सिर्फ 4 मैच में उन्हें हार मिली थी। 20 अंकों के साथ अंक तालिका में शीर्ष पर रहने के बाद क्वालिफायर फर्स्ट में राजस्थान को हराकर गुजरात ने फाइनल में अपनी जगह बनाई थी। गुजरात टाइटंस के लिए सबसे खास बात ये रही है कि पहले सीजन में ही टीम को अलग-अलग मैचों में अलग-अलग खिलाड़ियों ने जीत दिलाई। जब ये सीजन शुरू हुआ था तो शायद ही किसी एक्सपर्ट ने उन्हें कोई चांस दिया होगा, लेकिन इस टीम ने सभी को हैरान करते हुए पहले ही सीजन में फाइनल तक का सफर तय किया है। ऑक्शन में जीटी ने कोई नामी बल्लेबाज नहीं खरीदा था, लेकिन जितने भी बल्लेबाज थे वो सभी फॉर्म में थे। ओपनिंग में रिद्धिमान साहा और शुभमन गिल, मिडिल ऑर्डर में हार्दिक पांड्या, डेविड मिलर और राहुल तेवतिया शानदार बल्लेबाजी कर रहे हैं। हालांकि टीम के लोअर ऑर्डर को ज्यादा मौके नहीं मिले हैं, लेकिन राशिद ने भी बल्ले से दो मैचों में कमाल दिखाया है। पर फिलहाल कुछ मैच से साहा अच्छी शुरुआत देने में नाकामयाब हुए हैं। ऐसे में वो फाइनल में टीम को अच्छी शुरुआत दिलाना चाहेंगे। वैसे भी साहा को आईपीएल फाइनल में शतक जड़ने का अनुभव प्राप्त है, जो इस बल्लेबाज ने 2014 के आईपीएल सीजन में पंजाब के लिए खेलते हुए करिश्मा किया था। उधर गेंदबाजी की बात करें तो पूरे सीजन गुजरात की बॉलिंग लाइनअप सबसे मजबूत रही है। टीम के पास मोहम्मद शमी, यश दयाल जैसे स्विंग गेंदबाज हैं। वहीं अल्जारी जोसेफ के पास ऊंचाई के साथ साथ गति है, जो राजस्थान के बल्लेबाजों को परेशान कर सकती है। स्पिन में राशिद खान और आर साई किशोर की जोड़ी कमाल का प्रदर्शन कर रही है। ऐसे में फाइनल क्लैश के लिए टीम बिना किसी बदलाव के साथ उतर सकती है। वहीं पर राजस्थान की बात करें तो क्वालिफायर टू में जॉस बटलर की धमाकेदार बल्लेबाजी ने उन्हें फाइनल का टिकट दिलाया है। बटलर ने दूसरे क्वालिफायर में शतक लगाकर मुकाबले से पहले ही गुजरात के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। जीटी के लिए सबसे बड़ी चुनौती बटलर के बल्ले पर अंकुश लगाने की होगी। वैसे भी गुजरात के खिलाफ बटलर ने खूब रन बनाए हैं। जीटी के खिलाफ इस धाकड़ बल्लेबाज ने दो मैचों में 143 रन जड़े हैं। उनके साथ शानदार फॉर्म में चल रहे यशस्वी जायसवाल ओपनिंग करने के लिए उतर सकते हैं, जिन्होंने वापसी के बाद से ही अपनी बल्लेबाजी से सभी को प्रभावित किया है।
हालांकि राजस्थान के लिए सबसे बड़ी परेशानी संजू सैमसन है। संजू को हर मैच में शुरुआत तो अच्छी मिल रही है, लेकिन वो इसे बड़ी पारी में तब्दील नहीं कर सके हैं। सैमसन 30 से 40 रन बनाकर आउट हो रहे हैं। ऐसे में अगर रॉयल्स को 14 साल बाद ट्रॉफी जीतने का सपना पूरा करना है तो कप्तान को एक बड़ी पारी खेलनी होगी। इससे वो नेशनल सेलेक्टर्स को भी करारा जवाब दे सकेंगे, जिन्होंने उन्हें दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भारतीय स्क्वाड में शामिल नहीं किया है। इसके अलावा शिमरोन हेटमायर और रविचंद्रन अश्विन भी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, लेकिन रियान पराग को मैच फिनिश की जिम्मेदारी अपने ऊपर लेनी होगी और इस मैच में टीम के लिए कंट्रीब्यूट करना होगा। उधर रॉयल्स की गेंदबाजी मजबूत नजर आ रही है। ट्रेंट बोल्ट और प्रसिद्ध कृष्णा ने आरसीबी के खिलाफ शानदार गेंदबाजी कराई थी और फाइनल मुकाबले में भी दोनों पर राजस्थान को शुरुआत में सफलता दिलाने की जिम्मेदारी होगी। वहीं ओबेड मैकॉय डेथ ओवर्स में एक बार फिर टीम की नैया को पार लगाने की कोशिश करेंगे, जबकि मिडिल ऑर्डर में अश्विन और चहल के ऊपर रन गति पर अंकुश लगाने के साथ साथ साझेदारियों को तोड़ने की भी चुनौती होगी। आपको बता दें कि चहल ने इस सीजन गजब की गेंदबाजी की है और वो सबसे ज्यादा विकेट लेने वालों में फिलहाल दूसरे नंबर पर हैं, लेकिन एक विकेट लेते ही यूजी चहल पर्पल कैप पर अपना कब्जा जमा सकते हैं। हालांकि आंकड़ों के लिहाज से टाइटंस का पलड़ा भारी नजर आता है। उन्होंने अब तक इस सीजन में रॉयल्स को दोनों मुकाबलों में मात दी है, लेकिन फाइनल का प्रेशर अलग होता है और यहां जो भी टीम इसे बेहतर हैंडल करेगी वही आईपीएल 2022 का खिताब अपने नाम करने में कामयाब हो सकती है। तो दोस्तों, आपके हिसाब से क्या लगता है किसके सर सजेगा आईपीएल 2022 का ताज? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को।